मासूम की हत्या आगरा के थाना जगदीशपुरा शेत्र में सोंबार देर रात को 9 साल की बच्ची की घर में ही हत्या कर दी गई उसका शव एक कमरे में अलमारी के अंदर रजाई में छपाया गया था देर रात पुरिस ने शव बरामत करने के साथ मकान में ही किराई पर रहने वाले एक योवक को हिरासत में लिया है उससे पूछताच की जा रही है परिजनों द्वारा बालिका के साथ दुशकर्मी की आशंका जताई गई है बालिका के पिता मूल रूप से मंटोला इलाके के रहने वाले है वह तक्रीबन दस साल से जगदीश पुरा शेतर में चल रहे है वह मजदूरी का कारे करते हैं पांस साल से एक मकान में किराई पर रह रहे थे पतनीवी घरों में जाड़ो पोचा करने जाय करती है सोंबार सुबा बच्ची के माता पिता काम करने के लिए चले गए छोटा भाई घर में खेल रहा था दो पहर में दो बजे मा घर आई उन्हें बेटी कही नजन नहीं आई तो उनोंने घर में ही किराय पर रहने वाले प्रकाश के बेटी सनी से बेटी के बारे में पूछा, उसने कह दिया कि वह बाजार गई है तब से लोट कर नहीं आई है, मा को चिंता हुई वह बेटी की आसपास तलाश करने लगी, मगर वह नहीं मिली, शाम को साधी पांच बज पूछास में उसने हत्या करना सुविकार किया और बच्ची को शिपाने के बारे में बताया, इस पर पुलिस उसे घर लेकर पहुंची और घर में ही अलमारी में से बच्ची के शव को बरामत किया, वहीं पुलिस ने आरोपी यूवक सनी को गरफतार कर लिया है और कानूनी कारे वही की जा रही है मैची मैया है और चार मेठा है जिसे रहे हैं और बता ही ना है जब बंद का दिया रजाई में रहे हैं तो बच्ची को शव कर दो नहीं है मेहंगी बिजली बिल की समस्था से छुटकार अपाईए, सोलर सिस्टम लगाईए, जी हां आपके लिए बेहत आसान हुआ सोलर सिस्टम लगवाना, संपर करें, M.A.T. Electronics Corporation, प्रश्णा नगर, मच्राव जैसा कि मैंने आपको बताया कि भाई इसका अरुमाई 25 परसेंट का रिटर्ण है, इसके हिसाब से दिखा जाया है, तो जो लागत आप लगा रहे हैं, वो लागत आपकी चार साल में निकल आई